हमारे भारत की जनसंख्या यानी India की population क्या हमारे देश के लिए एक एसेट है यानी संपत्ति, या सिर्फ एक liability यानी देयता? अस्सलाम वालेकुम, जय हिंद, जय Jammu Kashmir. This is NaziaKatoch. हम सब जानते हैं कि हमारा देश दुनिया में सबसे ज़्यादा population वाला देश बन चुका है। इससे पहले China the most populated countries में शामिल था। हमने चाइना से ये सीखा कि कैसे बढ़ती हुई population को एसेट यानी संपत्ति के रूप में कन्वर्ट किया जा सकता है। There is a possibility जहां पर हम अपने जो लोग हैं इनको एज अ एसेट यूज़ कर सकते हैं। जैसे जहां पर हम सब लोग अपने आप को प्रोडक्टिव और efficient बनाकर देश की प्रोग्रेस में अपना कंट्रीब्यूशन, अपना योगदान दे सकते हैं। जैसे कि चाइना ने इस बात को साबित करके दिखाया। क्या हमारा भारत, हमारा देश इस हाईली डेंस पॉपुलेटेड होने के बावजूद भी देश को एक डेवलप्ड, एक सुपर पावर में कन्वर्ट करने की ताकत रख सकता है? जवाब है हाँ। boston Consultancy एक report के अनुसार 2030 तक World will require 48 crore workers. मतलब दुनिया में 48 Crore workers की ज़रूरत होगी। एंड 2030 तक India अकेला ही इतना कैपेबल होगा कि वो मोर देन 20 Crore workers की जो रिक्वायरमेंट है उसको पूरा कर सकता है। मतलब हमारा देश, हमारी भारत इतने, इतना कैपेबल होगा कि वो इस रिक्वायरमेंट को, जो ये workers की रिक्वायरमेंट होगी 2030 में 48 Crore workers की रिक्वायरमेंट, इस रिक्वायरमेंट को कंपनसेट कर सकता है थ्रू इट्स टैलेंट पूल।
कैसे पॉसिबल होगा कि हम इस workers की रिक्वायरमेंट को पूरा कर पाएंगे? वो तभी पॉसिबल होगा जब हमारे देश में, हमारे भारत में, India में जो workers होंगे उन्हें हम स्किल्ड बना सकें, हम अपने आप को स्किल्ड बना सकें। So the need of the hour is we have to make ourselves, we have to be skilled, we have to work on our skills. बहुत सारे ऐसे गवर्नमेंट प्रोग्राम्स हैं, स्कीम्स हैं जो समय समय पर लॉन्च की जाती हैं in order to improve the skill of our country, skill of our youth. Highly populated country होने का एक और फ़ायदा हमें हो सकता है, because जो हमारे देश में परसेंटेज है, जो हमारा डेमोग्राफिक डिविडेंड है, उसमें we are enjoying to be the you know youngest country. हमारे देश में there are 65% of the people जो कि under the age of 35 years हैं। एक मेजर सेक्शन जो है हमारा वो यंग है, यंग लोगों से भरा है। तो इसका मतलब यह है कि हम अपने यंग एनर्जी को देश के लिए कुछ प्रोडक्टिव करवा सकते हैं। World हमारी पावर को रिकॉग्नाइज कर चुका है, जैसे कि अमेरिका, अमेरिका नोज के India is the biggest consumer country. हमारे देश में सबसे ज़्यादा कंज्यूमर्स जो हैं वो हैं। चाइना भी इस बात को आइडेंटिफाई करता है और World की जो बड़ी-बड़ी कंपनीज हैं उन्हें पता है जो उनका सबसे the largest market they could have would be in India. पर अनफॉर्चुनेटली हम अपनी पावर को रिकॉग्नाइज नहीं कर पा रहे हैं। हमें अपने YOUTH को SKILL बनाना है, बहुत सारी स्कीम्स लॉन्च होती हैं, पर ग्राउंड लेवल पर उन SKILL प्रोग्राम्स को execute कैसे किया जा रहा है, कैसे इम्प्लीमेंटेशन हो रही है उन प्रोग्राम्स की, इस बात को कोई, कोई भी इस बात को आ, नहीं देखता। मतलब एक प्रॉपर क्वालिटी चेक जहाँ पर होना चाहिए, because it is the requirement. ये हमारे आ, देश के डेवलपमेंट के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम अपने बच्चों को स्किल्ड बना पाएँ, हम अपने आप को स्किल्ड बना पाएँ।
हम अपने देश के Unemployment रेट से भी वाकिफ़ हैं। हमें पता है कि हमारे Unemployment रेट जो है वो कितना हाई हो चुका है, पर हम इस Unemployment crisis से ओवरकम करने के लिए, बाहर निकलने के लिए क्या एफर्ट्स कर रहे हैं? हमारे पास इतना एजुकेटेड YOUTH है, बट हमारे पास skilled workers नहीं है। वो एजुकेटेड YOUTH को, एक पीएचडी होल्डर्स को हम कौन सी कंपनी में एम्प्लॉयमेंट दे पाएंगे? हमारे पास पीएचडी होल्डर्स के लिए कोई जॉब रिक्रूटमेंट्स पॉलिसीज नहीं है। ये हम सब इस बात से अनजान नहीं हैं, हम सबको आज की रियलिटी का पता है, बट हम इस चीज़ को सॉल्व करने के लिए क्या कर रहे हैं? That is the biggest question. We need to improve our education. हमारा India, हमारे भारत, पर्टिकुलरली अगर मैं साउथ India की बात करूं, हमारे जो southern portion of the country है, it has the highest per capita income rate. ऐसा क्यों है? Because हमारे साउथ में वहाँ की जो स्टेट जो पॉलिसीज रही हैं उन्होंने हमेशा प्राइमरी एजुकेशन पर फोकस किया है और उन्होंने इम्प्रूव किया है प्राइमरी एजुकेशन को। उस वजह से साउथ के जो पर कैपिटा इनकम है वो कंपैरेटिवली बाकी स्टेट से हाई रहता है। Though education is the state policy, जहाँ की भी स्टेट गवर्नमेंट एजुकेशन पर फोकस करेगी, एजुकेशन को इम्प्रूव करने की कोशिश करेगी, वहाँ पर SKILL डेवलप करने की कोशिश करेगी, तो ही हम अपने जो युवा हैं, जो अपने बच्चे हैं, जो हम, हम सब हैं, हमारी पूरी जो, अ, जो हमारी, अ, क्षमता है उसको हम प्रॉपरली यूटिलाइज कर पाएंगे, कुछ प्रोडक्टिव कर पाएंगे। हमने बाकी स्टेट्स में देखा जहाँ पर एजुकेशन पर, अ, एजुकेशन को प्रेफरेंस नहीं दी गई है, वहाँ के पर कैपिटा इनकम हम, अ, देख सकते हैं, वहाँ के, अ, लोगों का लाइफस्टाइल देख सकते हैं। वहाँ पर एक मेजर जो उन स्टेट की population रहती है वो बिलो एवरेज रहती है। हम ये भी जानते हैं कि हमारी कंट्री मोस्टली डिपेंड है agriculture sector पर और Labour sector पर।
हमें जो भी reforms चाहिए वो agriculture sector और हमारे लेबर्स, इन दोनों सेक्शन को मद्देनज़र रखते हुए ही reforms जो हैं वो लाने हैं। हमारे, हम जब भी Unemployment की बात करते हैं या अपने आ, हक की बात करते हैं तो हमारे माइंड को डाइवर्ट कर दिया जाता है कि because we are the over populated country, that's why we are not capable enough to provide jobs to the people. But ये बहुत गलत है, because we all know कि जॉब की अवेलेबिलिटी होना, एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करना is the responsibility of the government, and government की पॉलिसीज ही exacerbate करती है Unemployment crisis को। अगर पॉलिसीज सही हैं, लैंड जो reforms हैं वो सही हैं, वो लेबर के सेक्टर, जो Labour सेक्शन है उसको मद्देनज़र रख रहा है या जो agriculture sector है उसको मद्देनज़र रख के पॉलिसीज़ बनाई जाती हैं, फ्रेम की जाती हैं, या जो हमारा मैन्युफैक्चरिंग है उसको मद्देनज़र रख कर बनाए जाते हैं, या जो हमारी रिक्वायरमेंट है उसको कंसिडर करके बनाई जाती हैं, तो पॉसिबिलिटी है कि हम एम्प्लॉयमेंट क्रिएट कर सकते हैं, जनरेट कर सकते हैं। SKILL India movement या आ, ऐसी कई सारी स्कीम्स को लॉन्च कर देना ही is not enough. कैसे हम अपने YOUTH को, हम खुद को SKILL बना पाएँ, ऐसे reforms ला पाएँ जिसकी वजह से जो मनी सर्कुलेशन है वो कंटिन्यू रह पाए। Because we all know किसी भी कंट्री की अगर इकोनॉमी की बात कर दी जाए, किसी भी नेशन की इकोनॉमी डिपेंड उसकी जो उस इकोनॉमी को चलाने के लिए circulation of the money is very important. हम अगर इकोनॉमी की लिक्विडिटी को मेंटेन नहीं कर पा रहे हैं, हमारी इकोनॉमी अगर स्टैगनेंट है, तो हम अपनी इकोनॉमी ग्रोथ नहीं देख सकते, हम अपने देश की डेवलपमेंट नहीं देख सकते। तो इन सब चीज़ों को कंसिडर करना is very important. Reforms जो हैं वो हमारे कंट्री के रिक्वायरमेंट को कंसिडर करके ही लाना ज़रूरी है। We are lacking in bringing such reforms because हमारे मोस्टली जो पॉलिसीज़ होती हैं वो सिर्फ पाँच साल के टेन्योर को मद्देनज़र रखते, रख कर ही बनाई जाती हैं। Because we all know कि अगर हमें डेवलपमेंट चाहिए तो एक सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल को अचीव करने के लिए या एक लॉन्ग रन में किसी भी चीज़ को implement करने के लिए, पॉलिसीज़ बनाने के लिए हम लोग वो उन उन सब चीज़ों पर फोकस नहीं करते। हम लोग देखते हैं कि पाँच साल का जो टेन्योर है हमारा, हम इसको मद्देनज़र रखते कौन सी पॉलिसीज़ ला सकते हैं और तभी हम जो एक्चुअल गोल है हमारा वहाँ तक नहीं पहुँच पा रहे। अगर हम लॉन्ग रन देख देख कर चले, ऐसी पॉलिसीज़ लाए, हमारी गवर्नमेंट ऐसी पॉलिसीज़ इंट्रोड्यूस करे और इफेक्टिवली एंड एफिशिएंटली execute करे, implement करे, तो चांसेस है कि हम जो अपने हाईली पॉपुलेटेड कंट्री है, इसकी जो एनर्जी है, इसको प्रॉपरली यूटिलाइज करके अपने देश की प्रोग्रेस में कंट्रीब्यूट कर पाएंगे और अपने देश को एक सुपर पावर कंट्री बना पाएंगे।